Age Composition. सो इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि इंडिया में किस तरीके से जो Population है उसमें किस एज ग्रुप के लोग कितने हैं। तो Age Composition का मतलब यही है कि जो टोटल Population है उसमें आपको पर्टिकुलर एज के लोग कितने मिलेंगे, ठीक है। The age composition of a population refers to the number of people in different age groups in a country. तो Age Composition का मतलब क्या हो गया कि किसी भी Population में अलग-अलग एज ग्रुप के लोग कितने हैं, number of people in different age groups, कि एक कंट्री में एक एज ग्रुप के मान लो हम कह रहे हैं कि एक से लेके दस साल के बच्चे कितने हैं टोटल, तो वो हो गया composition. It is one of the most basic characteristics of a population. और ये जो Age Composition है वो किसी भी Population का एक बहुत ही बेसिक कैरेक्टरिस्टिक है। सो Age Composition हो गया, जेंडर कंपोजिशन हो गया कि किसी Population में कितने मेल हैं, कितने फीमेल हैं, ये चीज़, साथ ही साथ कितने बच्चे हैं, कितने बूढ़े हैं, कितने जवान हैं। तो ये जो Age Composition है बच्चे बूढ़े जवान वाला, ये चीज़ जो है वो बहुत ही एक बेसिक कैरेक्टरिस्टिक है कि जब आप किसी Population को समझते हो, पढ़ते हो, तो आप उसमें ये चीज़ तो देखते ही हो। To an important degree a person's age influences that what he or she needs, buys, does and his or her capacity to perform. तो एक काफ़ी बड़े पैमाने तक किसी भी पर्सन की एज उसके काफ़ी सारे डिसीजंस को इन्फ्लुएंस करती है। वो किस तरीके से बिहेव करता है, वो किस तरीके की चीज़ों को खरीदेगा, किस तरीके से उसकी प्रेफरेंस होगी, क्या-क्या उनकी ज़रूरतें हैं, वो किस तरीके का काम करेगा या करेगी, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो एज पे डिपेंड करती हैं। साथ ही साथ उस पर्सन की जो कैपेसिटी है परफॉर्म करने की, वो भी उसके एज पे डिपेंड करती है। मतलब अगर एक बच्चा होगा तो वो उतना ज़्यादा काम नहीं कर पाएगा, वहीं कोई बूढ़ा होगा तो उसकी भी कैपेसिटी इतनी नहीं होगी कि कुछ अच्छा काम कर पाए। मान लो कि किसी बहुत भारी से सामान को उठाना है एग्जाम्पल के तौर पे, तो ना बूढ़ा उठा पाएगा ना बच्चा उठा पाएगा, बट जो जवान है वो काफ़ी आसानी से उस भारी से सामान को उठा लेगा। तो जो उसकी कैपेसिटी है पर्सन की वो भी डिपेंड करती है किस पे, उसकी एज पे। Consequently, the number and the percentage of a population found within the children, working age and the age groups are notable determinants of the population, social and economic structure. तो हम कह सकते हैं कि हमने जब हम Population को पढ़ते हैं तो हमने जनरली Population को तीन ब्रॉड कैटेगरीज में बांटा हुआ है। तो वो कौन-कौन सी हैं? चिल्ड्रन मतलब बच्चे वाला ग्रुप, तीन हमने ग्रुप्स में बांट दिया। तो पहला हो गया बच्चों वाला चिल्ड्रन, दूसरा हो गया वर्किंग एज ग्रुप, ऐसा एज ग्रुप जो कि काम करता है, जो कि एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा एक्टिव है, और तीसरा है एज्ड ग्रुप, मतलब जो बूढ़े लोग हैं उनका।
सो ये जो डिवीजन है, ये जो पर्टिकुलर ग्रुप है कि कितने बच्चे हैं किसी Population में या कितने वर्किंग एज के लोग हैं या कितने एज ग्रुप हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट हैं किसी भी Population में। उससे हमें ये पता चलता है कि Population का इकोनॉमिक स्ट्रक्चर कैसा होगा, वहाँ का सोशल जो स्ट्रक्चर है वो कैसा होगा। और ये चीज़ें मतलब किसी Population में कितने बच्चे हैं, बूढ़े हैं, कितने जवान हैं, ये चीज़ें ओवरऑल इकोनॉमी को भी अफेक्ट करती है। मतलब कि अगर किसी इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा बच्चे या फिर बहुत ज़्यादा बूढ़े हैं तो उस इकोनॉमी में हमें ये देखने मिलेगा कि वो बहुत ज़्यादा अच्छा ग्रो नहीं कर पाएगी, क्योंकि चाहे बच्चे हों चाहे बूढ़े हों वो बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, वो इतने ज़्यादा कैपेबल नहीं होते। वहीं कोई इकोनॉमी अगर ऐसी हो जिसमें कि जवान लोग हैं तो उससे हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो बहुत ही अच्छा परफॉर्म करे। अगर उस Population को proper skill, education and health provide की जाए तो वो बहुत ही अच्छा जो है परफॉर्म कर सकती है। सो अब इन कैटेगरीज को थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ते हैं। तो first one is children generally below 15 years. तो हम इस कैटेगरी में जो फर्स्ट कैटेगरी है चिल्ड्रन वाली, इसमें हम नॉर्मली 15 साल से नीचे वाले बच्चों को रखते हैं। मतलब कि जो बच्चे 15 साल से नीचे के हैं, मतलब एक साल से लेके चौदह साल की उम्र वाले बच्चे जो हैं वो इस ग्रुप में आते हैं। They are economically unproductive and need to be provided with food, clothing, education and medical care. तो ये जो बच्चे हैं, जो ग्रुप है चिल्ड्रन वाला, ये इकोनॉमिकली अनप्रोडक्टिव होता है। इकोनॉमिकली अनप्रोडक्टिव मतलब कि ये जो ग्रुप है ये पैसा नहीं कमाता है, ये बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट रहता है अपने पेरेंट्स के ऊपर। इन ये जो ग्रुप है बच्चों का, उनको खाना प्रोवाइड कराना पड़ता है, क्लोथिंग प्रोवाइड करानी पड़ती है, एजुकेशन एंड मेडिकल केयर, मतलब उन्हें पढ़ाई लिखाई जो है वो करवानी पड़ती है और साथ ही साथ उनकी जो सेहत है, जो उनकी हेल्थ है, उसका भी देख देखभाल जो है वो कराई करनी पड़ती है। तो ये जो बच्चे हैं वो खुद ये सब नहीं कर पाते क्योंकि वो अर्न नहीं कर रहे, इसीलिए वो खुद का खाना नहीं खरीद सकते, खुद के लिए कपड़े नहीं खरीद सकते। इन सभी चीज़ों के लिए उन्हें अपने पेरेंट्स के ऊपर डिपेंड होना पड़ता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट वाला ग्रुप है, ये अपने पेरेंट्स के ऊपर डिपेंड रहते हैं। Then working age, working age को हम मानते हैं 15 टू 59, मतलब जो लोग 15 साल के हैं और 59 ईयर्स तक के एज के हैं, इस पूरे ग्रुप को हम वर्किंग एज कहते हैं। They are economically productive. ये वाला जो एज ग्रुप है वो इकोनॉमिकली प्रोडक्टिव होता है, मतलब वो कमाने लायक होता है, वो पैसा जो है कमा सकता है, अपने पैरों पे खड़ा हो सकता है। एंड बायोलॉजिकली रिप्रोडक्टिव, कि ये जो एज ग्रुप है, ये जो यंग वंस हैं उन्हें भी प्रोड्यूस करने में काफ़ी एक्टिव रहते हैं। They comprise the working population, और ये वाला जो एज ग्रुप है इसी को हम वर्किंग एज कहते हैं क्योंकि अच्छे से काम कर रहे हैं, इनकी कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी एक्टिव है, एनर्जेटिक ग्रुप है। तो ये वाला जो एज ग्रुप हो गया ये वर्किंग Population का है। देन जो थर्ड एज ग्रुप है वो है एज्ड का, मतलब कि ऐसे लोग जो 59 ईयर्स से ऊपर के हैं, इन्हें आप ऐसे कह सकते हो कि ओल्ड जो लोग हो गए, बूढ़े लोग। They can be economically productive though they may have retired.
अब जो लोग 59 ईयर्स से ऊपर के हैं वो हो सकता है कि इकोनॉमिकली प्रोडक्टिव हों, हो सकता है कि वो कमा रहे हों, और ये भी हो सकता है कि वो रिटायर हो चुके हों। मतलब कुछ लोग होता है कि वो रिटायर हो चुके हैं बट फिर भी वो कुछ ना कुछ और काम कर रहे हैं, फिर भी वो मान लो कहीं पे उन्होंने अपना बिजनेस खोल लिया, कहीं पे उन्होंने दुकान खोल ली, फिर भी वो कमा रहे हैं, भले ही वो रिटायर हो गए हैं बट फिर भी हो सकता है कि रिटायर होने के बावजूद भी वो कुछ कमा रहे हों, तो हम उन्हें कह सकते हैं कि वो इकोनॉमिकली प्रोडक्टिव हो सकते हैं। They may be working voluntarily but they are not available for employment through recruitment. हो सकता है कि इस एज ग्रुप के लोग काम कर रहे हों, वो भी वॉलेंटरीली, वॉलेंटरीली मतलब अपनी मर्जी से, ठीक है, वो कहीं काम कर रहे हों, बट इस एज ग्रुप के लोग जो हैं वो रिक्रूटमेंट के लिए अवेलेबल नहीं होते, उसके लिए ये लोग एलिजिबल नहीं होते। मतलब कि कोई भी जो कंपनी है, कोई भी जो ऑर्गेनाइजेशन है, वो किसी 59 ईयर्स से ऊपर वाले पर्सन को अपने यहाँ पे जॉब पे नहीं रखेगी। नॉर्मली क्या होता है, 60 ईयर्स तक होने पर जो पर्सन है उसको रिटायरमेंट दे दी जाती है, वो रिटायर हो जाता है। तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन वगैरह में 60 ईयर्स से ऊपर के पर्सन को रिक्रूट नहीं किया जाएगा, उसे जॉब पे नहीं रखा जाएगा। बट वहीं कोई पर्सन है, वो मान लो 60 का है, 65 का है, और उसने अपना एक बिजनेस खोल लिया, उसने किसी के पास जॉब नहीं मांगी, बट उसने क्या किया, उसने अपना खुद का बिजनेस खोल लिया और वो कमा रहा है। तो ये भी हो सकता है, मतलब हम ये नहीं कह सकते कि जो एज्ड ग्रुप है वो बिल्कुल ही अनप्रोडक्टिव है, ऐसा नहीं। हो सकता है कि वो प्रोडक्टिव हो, वो जो भी काम कर रहा है वो वॉलेंटरीली हो और कमा रहा हो, बट हाँ वो जो एम्प्लॉयमेंट थ्रू रिक्रूटमेंट है कि वो कहीं पे कि किसी के पास जाके जॉब जो है वो नहीं ले पाएगा। The percentage of children and the age group affect the dependency ratio because these groups are not producers. तो किसी भी इकोनॉमी में कितना परसेंटेज ऑफ Population का चिल्ड्रन है, मतलब कितने जो लोग हैं वो बच्चे हैं, कितने लोग बूढ़े हैं, इसकी वजह से क्या होता है, डिपेंडेंसी रेशो बढ़ती है। डिपेंडेंसी रेशो मतलब आप समझ सकते हो कि जिसमें हम ये देखते हैं कि कितने लोग वर्किंग क्लास के ऊपर डिपेंड करते हैं, क्योंकि वर्किंग क्लास को हम नॉर्मली ये मान रहे हैं कि वो अच्छा कमा रही है, वो खुद जो है वो अपना खाना पीना जो भी है वो खुद अफोर्ड कर सकती है। बट वहीं अगर हम बच्चों की बात करें और ऐसे एज्ड लोगों की बात करें जो कि खुद से नहीं कमा रहे, तो वो भी क्या करते हैं, वो डिपेंड हो जाते हैं अपने बच्चों के ऊपर। तो बूढ़े लोग अपने बच्चों के ऊपर डिपेंड हो जाते हैं और जो बच्चे हैं वो अपने मम्मी पापा के ऊपर डिपेंड हो जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि आप अपने मम्मी पापा के ऊपर डिपेंड करते हो और आपके दादा दादी जो हैं वो भी आपके मम्मी पापा के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो इसी तरीके से जो ये दो डिपेंडेंट है, आप और आपके दादा दादी, ये दोनों मिलके क्या हैं, डिपेंडेंट Population बना रहे हैं कि कितने ज़्यादा जो लोग हैं Population में वो वर्किंग क्लास के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो जितने ज़्यादा Population बच्चों की और बूढ़ों की होगी उतनी ज़्यादा डिपेंडेंसी रेशो होगी। The proportion of the three groups in India population is already present in figure 6.5। अब इंडिया में किस ग्रुप के कितने लोग हैं वो यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है। तो इसमें आप देख सकते हो कि एज स्ट्रक्चर जो अडल्ट्स हैं वो हैं 58.7%। तो ये जो पूरा ऑरेंज कलर का है इस पाई चार्ट में आप देख सकते हो, इतना परसेंटेज ऑफ Population जो है वो इंडिया में अडल्ट है या यूँ कहें वर्किंग एज का है। तो इंडिया को एक यंग कंट्री कहा जाता है क्योंकि इंडिया में ये जो वर्किंग क्लास है, जो अडल्ट्स हैं, जो जवान जनता है वो बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए इंडिया को एक यंग कंट्री कहा जाता है, राइट। वहीं पे एज्ड जो हैं वो आप देख सकते हो, ये जो ब्लू वाला है जो कि है 6.9%, तो इतने लोग इंडिया में बूढ़े Population है। और चिल्ड्रन जो है वो भी काफ़ी अच्छा अमाउंट है। आप देखो ये जो येलो वाला पार्ट है ये बच्चों का है, तो मतलब पूरी Population का 34.4% जो है वो बच्चे हैं, 6.9% बूढ़े हैं और अडल्ट जो हैं, जो जवान है वो 58.3% है। तो ज़्यादा Population जो है वो जवान की है। और यही एक अच्छा स्ट्रक्चर भी है क्योंकि जो डिपेंडेंट Population है उसमें आप देख सकते हो वो काफ़ी कम है। जो इस वर्किंग क्लास के ऊपर डिपेंडेंट लोग हैं, मतलब कि एज एंड चिल्ड्रन है, वो काफ़ी कम है, वो 34.4% एंड 6.9%। आप समझ लो 42% ऑफ Population जो है वो डिपेंडेंट है, 58% ऑफ, अ, जो Population है वो वर्किंग है। तो मतलब जो डिपेंडेंट है उसकी रेशो भी, उसकी जो नंबर है, उसकी जो परसेंटेज है अभी वो कम है, तो हम ठीक पोजीशन पे हैं। अगर हमारी जो डिपेंडेंट Population है अगर वो ज़्यादा हो जाए, मान लो वो 60% हो जाए और हमारी जो वर्किंग Population है वो 40% रह जाए, तो ये एक बहुत ही, अ, ऐसा स्ट्रक्चर होगा जिसमें कि हमारी इकॉनमी बहुत अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाएगी, क्योंकि डिपेंडेंट लोग ज़्यादा होंगे उस टाइम पे और जो काम करने वाले हैं, जो एक्टिव ग्रुप है वो कम होगा, तो वो इकॉनमी के लिए इतना अच्छा नहीं होगा। बट अभी हम कह सकते हैं कि हाँ, हमारा जो Population स्ट्रक्चर है वो ठीक है। और अगर इस अडल्ट Population को हम अच्छे से एजुकेशन दें, अच्छी इसको हेल्थ प्रोवाइड कराएं, अच्छी स्किल प्रोवाइड कराएं, तो वी कैन डू वंडर्स। हम बहुत अच्छा जो पोजीशन है वो वर्ल्ड वाइड अचीव कर सकते हैं।